दिल्ली के चप्पे चप्पे की खबरों पर हम रखते हैं पैनी नजर अब आप इनी खबरों को देख सकते हैं हमारी आप पर तो फिर देर किस बात की है जल्दी जाएए प्ले स्टोर पर और जाकर डाउनलोड करिए तेज तरार की आप को दिल्ली में All Women Miranda House College में दो दिन पहले दिवाली मेला प्रोग्राम का आयोजन किया गया था जिसका विडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वारल हो रहा है असल में दिवाली फेस्ट वाले दिन कुछ छात्रों ने दिवार फांद कर कॉलेज कैंपस में घुसने की कोशिश की कॉलेज में प्रोवेश्च करने के लिए लड़कों ने दिवार फांदी गंदे कमेंट्स किये इस दवरान कॉलेज की छात्रों ने उत्रपीडन महसूस की हालाकि कॉलेज प्रशासर ने इस मामले में सफाई दी है और कहा है कि इस दरान कुछ भी अप्रियन नहीं हुआ है आपको पता दें कि मिरांडा हाउस की कुछ छात्राओं ने आरोब लगाया है कि कई यूगप परिसर में दिवाली उच्छब देखने के लिए कॉलेज की दि कुमते और नारे लगाते हुए दिख रहे हैं इस मामले में दिल्ली महीला आयोक की अध्यक्षत माती मालिवाल ने ट्वीट किया है उन्होंने कहा कि दिल्ली के सबसे विख्यात कॉलेज में से एक मिरांडा हाउस में चल रहे दिवाली मेले में लड़के दिवार फांद कर जबरदस्ती घुस रहे हैं लड़कियों ने छेड़ चाड़ और शोशन के घंबीर आरोप लगाए हैं हम दिल्ली पुलिस और कॉलेज प्रश्रासन को नोटिस भेज रहे हैं कैसे ये गुंड़ागर्दी हुई क्या सुरक्षा प्रभंद किये गए पुलिस ने इस मामले म दिवाली उत्सव घटना मुक्त रहा के साथ कई प्रयासों के बाद भी कॉलेज प्रशासन की और से कोई जवाब नहीं आया एक छात्रा ने ट्वीट में दावा किया कि शुक्रवार की घटना के दौरान उन्हें महीला विरोधी और भद्धी टिपणियों का सामना करना प ने कहा रामजस का नारा है मिरांडा पूरा हमारा है जैसे महीला विरोधी नारे लगाए छात्रा ने कहा कि ऑक्टूबर 2022 में मिरांडा हाउस कॉलेज में दिवाली मेला उत्सव कारेकरम था और सभी कॉलेज के छात्रों के लिए प्रवेश की अनुमती थी लेकिन अचानक भारी भीड अंदर जमा हो गई इसलिए कुछ समय के लिए कॉलेज प्रशासन को प्रवेश द्वार बंद करना पड़ा ब्यूरो रिपोर्ट तेज तर्रार अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेर करना ना भूलें साथ ही हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इसके साथ ही बेल आइकन भी जरूर दवाएं जिससे दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचेंगे